असलाम अलेकूम सुल्तानों कुकिंग कीचन में आपका पिरते सौगत एक नए रेसिपी के साथ मैं आई भी हूं भोपाल बखरीद में और आज मैं एक नए रेसिपी बता रही हूं बिहारी कवाब जो आज बनाएंगे लबली भावी ये पीस को ऐसे पतला पतला ऐसे इस तर मैरिनेशन करके छोड़ा जाएगा अब उसमें क्या-क्या मसाला डलेगा बताते यहां दो अब इसमें लबली भावी मसाला क्या-क्या लगेगा भावी नमर चाद अनुसार ऐसा कि सादे इसमें अच्छे से मैश हो जाए अब इसमें भावी क्या डाल रहे हैं मिर्शी तो ख़ब प्रावत करें? तो आप की अडालने महाई इसमें? और आप क्या डाला है अभी इसमें? मैं गरम मसाला लगभग एक टेविट पूर एक चमज गरम मसाला जो भावी गर्मत बनाती है गरम मसाला अभी आप बॉलिये गार को मीस्तों में मुझे करें अब क्या डालें भाबी इसमें? जेवा आपको डिस्कुसन को बता देगे गरम असाला कैसे बनाते हैं धनिया पॉडर दाना एक देड़ चमच डाल लिया और अच्छे से अध्रक लसुन का पेश लगवा दो धाय चमच अध्रक लसुन का पेश धाय चमच अज भूजिए अध्रक लस्त तो अब सबसे एक्धाइट है थे उआप इसको अजार मैस्क कर दी बाभी आभी मैं आप में इसमें तेल नहीं मिलाया सरसोतर किरेटू से मसाला भी मिक्स मसाला थोड़ा कम लाग रहा है तो भाभी इसमें क्या डाला है दन्या पॉडर दो चम्मच के करीब दन्या पॉडर भाभी डाल रही है इसमें दो चम्मच और क्या डाला बाभी इसमें गरम मसाला पॉडर गरम मसाला कितना डाला है एक चम्मच और गरम मसाला जीरा पॉडर जेरा बॉडर कितना डालना है? 2 चममट करें दो चममट जेरा बॉडर इसको भावी अच्छे से माल कर दी है तो इसको कितना देर छोड़ना है? कम से कम 2 ठाय करता पीश कर करें काती हो डाल सकती है और इसको अब जादा मज़दार बनने चाहते हैं तो इसमें छोवारा को तलीवी प्याज को पीछ करके टाली और जादा मज़दार बन जाएगा ये बिहारी कवार के नाम से मशूरे वह जरूर ट्रा किजेगा बहुत ही जाकेदार लगता है आप लोगँ ट्राइक करके कोमन जरू के कैसा दूमेश में ऑप सर्सो तेल डाल रही है तीन चमच करीब सर्सो तेल डाली है भावी इसमेए ये पीजा वा पैजा है और खाजदा है अच्छे खाजदा किं égal क्यालटने पाजदा है पपीता गोष्ट को गलाने काम करता हुए और खसकत से यह जब इसको आग पर शेगेंगी तो वह गीरेगा नहीं आग को वह पकड़ कर दगता है तो आप तो फटा चलिया पपीता और खसकत की क्या खासी होते है इसमें बहुत हम भूमी का नीवाता है यह खसकत सा पुपीता वह इसको गलाने काम की आता है और खसकत उसका पकड़ बनाए रगता है जब वह सीख में वह आप पर गिरेगे है यह देखके तो अभी चे इसमें मुँँ में पानी आ रहा है यह देखे अर्ड देखे इसमें आप इसको और दमटेदार बनाने के लिए पानी निकला वर द इसमें दाली को तो यह मज़तार बनता जाएगा चलिए आप लो जरू प्राय कीजिए आप लो कॉमेंट करके जरू बताईएगा पूरा मन इसको तयार से रखा है आप एक बार जरूर इसको प्राय कीजिएगा और प्लीज हमारे चैनल को लाइक करें सब्सकाइस करें और अपने दो सज़ार में शेयर करें ताकि सभी बिहारी कवार को खा करके वो संदोज हो अलावी इसको एक जल रखो अच्छी तरीके से मिक्स रखें आप इसको कम से कम दो तीन घंटा के लिए जरूर रखें ताकि पूरा मसाले अच्छी तरीके से जरू हो जाए और पपीता जो है गोश्ट को अच्छी तरीके से गलाव दे भावी का अब ये मेरीनेशन धाय सीन घंटे के लिए इस तरह ही रखतेंगी भावी ढख कर ले और तीन घंटे के बाद अब इसको आगएगा क्या इसका प्रोसेस हो भावी बताएंगी तब तक के लिए हम छोटा सब ब्रेक लेते हैं और तीन घंटे के बाद हम आप से फिर दुवारा मिलते हैं तीन घंटा हो चुका है और यह कवाव के गोश्ट कई हाल है और अब भावी इसे सीख में फचा रही हैं सिकाई के लिए यह भावी इस तरह सीख में सारे को लगा चुकी है यह देखिए यह कवाव जो सीख में लगाएं थी भावी किस तरह आध में लाल हो रहा है और यह भावी तोड़ा दिखाई है वह बीच वाला यह देखिए कितना लाल हो चुका है और यह दूसरा वाला भी बागी होने के लिए यह तीसरा वाला और भी अभी उतना होना बागी है क्योंकि घर के सारे लोग एक साथ बैठी गे तो फिर हम अब बनने के बाद आपको दिखादे है यह चटनी का सामान है जिसमें धनिया पत्ती है हरी मिर्च और लैसन की जार पांच कली और यह पोदीना की पत्ती और यह टमाटर अब इसको ग्रैंडर में डानवें के लिए कवाटर दनिया पत्ती हरी मिर्च प्लैसन और यह पोदीने की पत्ती चटनी के लिए कवाप साथ खाने के लिए यह देखिए यह पिसके तयार हो चुगी है जटनी और हम इसको खाने कर लेता है कवाब रेडी हो चुका था और यह देखिए कितना लाल हो चुका है और इसको यह भाबी सीख से निकाल के प्रेट में रख चुका है यह दनियापति की चटनी प्यास और नीम्बू आप भी इसे ट्राइ कीजिए यह रेसिपी को और कॉमेंट करके जरूर बताएज़गा यह खा के कैसा लगा लाइक कीजिएगा सब्सक्राइब कीजिएगा थैंक्यूद्ध